मोदी सरकार देशवासियों को दिवाली पर तीसरे राहत पैकेज का तोहफा दे सकती है, लेकिन मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि इस बार सरकार सीधे शहरी रोजगार योजनाओं पर पैसे देने की जगह इससे जुड़ी कंपनियों में निवेश करेगी। ऐसा बताया जा रहा है कि सरकार उन इंडस्ट्री के लिए राहत पैकेज की घोषणा करेगी जिस पर कोरोना महामारी की सबसे बड़ी तगड़ी मार पड़ी है। इस पैकेज के अंतर्गत अर्बन प्रोजेक्ट, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर और टूरिज्म इंडस्ट्री को बढ़ावा दे सकती है। महामारी से हुई आर्थिक मंदी से उबारने के लिए सरकार अपनी हर संभव कोशिश कर रही है। इसी प्रयास के अंतर्गत सरकार अब तीसरे प्रोत्साहन पैकेज की घोषणा कर रही है। इसके पहले सरकार ने लॉकडाउन के आखिर में प्रोत्साहन पैकेज का ऐलान किया था, लेकिन सरकार ने अभी शहरी रोजगार योजना पर निवेश न करने का फैसला लिया है। इस मामले में पॉलिसी मेकर्स का कहना था कि शहरी परियोजना से जुड़ी केंद्र और राज्य सरकारों की कंपनियों में निवेश से भी रोजगार के मौके बढ़ेंगे। कोरोना वायरस के बाद सरकार ने अभी तक 2 राहत पैकेज का ऐलान किया है और तीसरे पैकेज जारी करने की तैयारी में है। हाल ही में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बड़ी सरकारी कंपनियों को पूंजीगत खर्च बढ़ाने और दिसंबर 2020 तक 75% हिस्सा खर्च करने को भी कहा। मई 2020 में 20.97 लाख करोड़ के आत्मनिर्भर भारत पैकेज का ऐलान किया गया था। मोदी सरकार ने मार्च 2020 में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना PMGKP के लिए 1.70 लाख करोड़ खर्च करने का ऐलान किया था, जिसके बाद इस संकट के समय में गरीबों की मदद की जा सके।
आप देख रहे हैं Ghamasan.com। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।